Welcome dear students, आपका स्वागत है Dream High Academy में। जिस चीज़ का हमें बेसब्री से इंतज़ार था वो चीज़ हम अब यहाँ पे आप लोगों को दिखाएंगे कि JKSSB class fourth के जो रिज़ल्ट्स है उनमें किस वजह से डिले हो रहा है। वो डिले जो हमने ऑलरेडी देखा कि JKSSB का एग्ज़ाम जो है उन्होंने कहा था कि 45 डेज़ के अंदर अंदर एग्ज़ाम जो है रिज़ल्ट डिक्लेयर करेंगे। उसके साथ साथ यहाँ पे टेंटेटिव क्लास फोर्थ का कट ऑफ, रिमेंबर it, ये जो टेंटेटिव कट कट ऑफ है ये कहीं ना कहीं आसपास होता है, यानी अगर कट ऑफ 50 चला जाएगा टेंटेटिव 52 भी हो सकता है और यही इसी के बीच में रहता है। टेंटेटिव ऑलवेज जो होता है वो ये बिल्कुल ये लगभग करीब होता है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे और ये टेंटेटिव में जो कट ऑफ चला गया है वो काफ़ी हाई चला गया है। जी हाँ, काफ़ी हाई दिखाया है। और ये कौन सी एकेडमी है, कौन सा इदारा है जिसने इतना हाई कट ऑफ दिखाया है, इस पे हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले हमारे टेलीग्राम चैनल पे आप ज्वाइन कर सकते हो Dream High Academy. ज्वाइन करने के बाद वहाँ पे आपको तरह तरह की जो फ्री पीडीएफ नोट्स है या अपडेट्स है वो मिलती है। उसके साथ साथ आप हमारे बाकी कोर्सेज जो है एफए के लिए, फाइनेंस अकाउंट्स असिस्टेंट के लिए, जैसे कि अकाउंटेंसी अकाउंटेंसी का कोर्स चल रहा है, उसके साथ साथ कंप्यूटर्स का कोर्स चल रहा है जो कि तमाम JKSSB exams के लिए इम्पोर्टेंट है, वो फ्री आपको मिल रहा है। तो उसको हासिल करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, फ्री आपको मिलेगा ये सारा बिल्कुल फ्री। उसके साथ साथ कुछ जो कि नोट्स आपको मिलेंगे, यानी कुछ JKSSB जो कि जीएस के नोट्स मिलेंगे आपको, जीएस के लेक्चर्स आपको यहाँ पे मिलेंगे, उनको भी आप हासिल कर सकते हो। तो सिर्फ आपको करना इतना है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, उसके साथ साथ आप टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ज्वाइन कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर लीजिए। चलिए आगे देख लेते हैं अब ये कट ऑफ कहाँ पे कितना पहुँचा है। यहाँ पे इस ऑर्गेनाइजेशन ने कट ऑफ को काफ़ी हाई दिखाया है, तो इसको आप यहाँ पे देख सकते हो डिजिट रिया डॉट इन। तो इन्होंने कहा है कि जो कट ऑफ मार्क्स, जी हाँ, cut off marks for JKSSB class fourth जिसके पोस्ट एट सेवन फाइव सेवन थे, cut off are going to be manage by the selection board. जी हाँ, इनको पता है कि सिलेक्शन बोर्ड इनको मैनेज कर रहा है। और ये कैटेगरी वाइज कट ऑफ, जी हाँ, the category wise cut off and final selection will be, the list will be declared by the higher officials of J and K in April month. तो इनको यानी करीबन इन्होंने ये कहा है कि जो JKSSB का जो अप्रैल मंथ में क्लास फोर्थ का रिज़ल्ट आने वाला है, यानी इसी मंथ में। अब तो रिज़ल्ट की बात तो हो गई, अब उन्होंने टेंटेटिव कट ऑफ यहाँ पे दिखाया है। जी हाँ, यहाँ पे उन्होंने टेंटेटिव कट ऑफ दिखाया है। उन्होंने कहा है कि the tentative class fourth cut off, the tentative class fourth cut off marks for O B O C, यानी इनको ओपन मेरिट लिखना था, यहाँ पे ओ सी लिखा है उन्होंने, एंड ओ बी सी, और 65 आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हो ये कितना हाई है। इतना हाई हमने मतलब सोच भी नहीं सकते थे। ये किस बुनियाद पे उन्होंने क्या ग्रेजुएट्स को आउट किया है या इन किया है, ये भी नहीं पता है, ये तो JKSSB को पता है। अब उन्होंने एसटी और एससीज के लिए या ईडब्ल्यूएस के लिए 48 यानी बिल्कुल हम तो एक रेंज अगर हम लोग कट ऑफ बताते हैं यहाँ पे, मान लो आपने देखा होगा कोई भी एसोसिएशन यहाँ पे या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी यूट्यूब चैनल या कोई भी जो न्यूज़ में पब्लिश करते हैं, तो उन्होंने कहा है कि कट ऑफ जो है वो 50 से 55 चला जाएगा, 60 से 65 चला जाएगा, 50 से 60 चला जाएगा। लेकिन इन्होंने बिल्कुल एक ही बात 65 for OBC and OM and SC ST EWS के लिए 48, यानी क्लियरली क्या इनको ये पता है? ये आने वाला वक्त ही बताएगा। और अब तक ये है, आप इस पे कितना सहमत हो, आपको कमेंट करना ज़रूर है और बताना है कमेंट के द्वारा कि आपको क्या लगता है कि कट ऑफ के क्या चांसेस है। ये मेरे नज़र में ये काफ़ी कट ऑफ हाई है, बिल्कुल हाई है ये कट ऑफ। इससे थोड़ा सा नीचे होना चाहिए था, लेकिन इन्होंने दिया है। ये कि, किसी तरह से इन्होंने कहीं से ये इन्फॉर्मेशन लाई होगी। जब इन्होंने ये इन्फॉर्मेशन लाई है डेफिनेटली तो इसी अराउंड इन्होंने पाया होगा कि कट ऑफ हो जाएगा। अगर 65 चला तो बहुत ज़्यादा है, वेरी हाई। अगर 48 गया तो वो तब भी मैं मान सकता हूँ कि वेरी हाई। अब अब आगे देखते हैं कि आपको कहाँ से पता चलेगा कि इसके बारे में उन्होंने कहाँ पे मेंशन किया है। जी हाँ, एक बार फिर इस ऑर्गेनाइजेशन का यहाँ पे आपको नाम बताता हूँ मैं, digitria.in। तो अभी कुछ और बातें आपसे शेयर करनी है यहाँ पे। अगर आप इसमें सहमत हो तो उसी तरह से आप कमेंट कीजिए। कमेंट में सिर्फ आपके लिए तीन चीज़ें आपको मैं यहाँ पे दे रहा हूँ। पहला, आपको कि क्या लगता है कि OM और OBC का 65 कटा कट ऑफ चला जाएगा? क्या आपको लगता है SC, ST का या EWS का कट ऑफ 48 चला जाएगा? क्या आप इसमें सहमत हो? उसके साथ साथ दूसरा यहाँ पे जो चीज़ है जो निकल के सामने आती है, एक बार फिर अगर ये कट ऑफ 65 इन्होंने दिखाया है, क्या आपको लगता है इन्होंने ग्रेजुएट्स को इन किया है या ग्रेजुएट्स को आउट किया है? मुझे तो इस बारे में कोई इल्म, इल्म नहीं है, आप ही डिसाइड कर सकते हो। उसके साथ साथ यहाँ पे आपको एक और चीज़ जो है वो खुद बताना है, आपको अपना स्कोर फिर से मेंशन करना है। तो आपको ये बताना है कि क्या आप इसमें इस कैटेगरी में जो उन्होंने दिखाया है 65 और 48 में क्या आप इन हो। अगर आप इन हो तो आप सेफ हो इस हिसाब से, digitria.in के हिसाब से तो आप सेफ हो, बिल्कुल सेफ हो। अब यहाँ पे अगर आपको लगता है कि आप आ, आपने स्कोर जो है इसी के अराउंड किया है 48 प्लस 65 प्लस, आप कमेंट कीजिएगा और अपना जो है व्यू पॉइंट रखिएगा कि आपको क्या लगता है कि कट ऑफ कितना जा सकता है, कितना चांसेस है। जी हाँ, thank you very much.